UJJAIN की जीआरपी पुलिस को चोरी के एक मामले में बड़ी सफलता मिली है। इंदौर निवासी एक वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफर अपने साथियों के साथ राजस्थान के सवाई माधोपुर से वापस इंदौर लौट रहा था। ट्रेन में थर्ड एसी में सफर के दौरान इस मैक्सी चोरों ने उसका आठ लाख उनसत्तर हजार रुपए की कीमत का कैमरा, उसका लेंस, लैपटॉप व अन्य सामान पर हाथ साफ कर दिया और फरार हो गए। पुलिस ने मामले को 10 दिन में खुलासा करते हुए आरोपियों को गिरफ्तार कर लाखों का सामान बरामद किया है।